Hello friends, welcome to my channel enjoy gardening. Friends, आज मैं आपको बताऊंगी कि September October का महीना जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है पौधों के लिए, उसमें आपको क्या-क्या काम करने चाहिए। अभी ये काम जल्दी-जल्दी कर लीजिए, वरना क्या पता लेट हो जाए। बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जो September October और उधर मार्च अप्रैल में किए जाने बहुत ज़रूरी हैं। इससे आपके पौधे साल भर हेल्दी रहते हैं, हरे भरे रहते हैं और खुश रहते हैं। अगर आप भी मेरी तरह Gardening के शौकीन हैं तो जल्दी जल्दी वो सारे काम निपटा लीजिए, वरना क्या होगा, विंटर सीजन आ जाएगा और काफ़ी सारे प्लांट डोमेंसी पीरियड में चले जाएंगे, सो जाएंगे। सबसे पहला और ज़रूरी काम, अगर आप चाहते हैं सर्दियों में आपका गार्डन या balcony फूलों से लदी रहे, जैसे भी मेरी दिख रही है, तो आपको क्या काम करना है कि या तो आप इन फूलों के बीज लगा लीजिए ताकि आपको ये फूल जब खिलेंगे तो अब आपको मार्च अप्रैल तक फ्लावरिंग होती रहेगी। दूसरा, अगर आप बीज नहीं लगाना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, नर्सरी में जाइए। इस समय दस दस पंद्रह पंद्रह रुपए में जो फूलों वाले पौधे हैं उनकी आपको छोटी-छोटी पौध मिल जाएगी। सर्दियों का मौसम फूलों के लिए बेस्ट मौसम होता है, लेकिन अगर आपको सर्दियों में फ्लावरिंग चाहिए तो उसके लिए आपको अभी काम करना पड़ेगा। ये जो September October का जो मंथ होता है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है पौधों के लिए। मैं कुछ आपको फूलों के नाम बता देती हूँ जो आप इस सीज़न में अभी लगा सकते हैं, यानी September October में। पहले नंबर पर आप चाहें तो डहेलिया लगा सकते हैं। इसके फूल बहुत ही खूबसूरत और बड़े-बड़े होते हैं। मैं भी अभी लगाऊंगी, मेरे पास पिछले साल के सीड मैंने कलेक्ट किए थे, वो रखे हुए हैं। तो इन बीजों को आप लगा सकते हैं अभी हाल इस सीज़न में। मार्च अप्रैल तक ये पौधे जो हैं फ्लावरिंग करते रहते हैं और आपकी बगिया जो है फूलों से लदी रहेगी। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने सारे जो हैं पौधे हैं जो मैं आपको एक एक करके नाम बता रही हूँ। सेकंड नंबर पर है ये पेंजी। देखिए बटरफ्लाई जैसी इसकी कुछ डिज़ाइन है, काफ़ी सारे कलर्स आते हैं, तो ये भी आप अभी लगा लीजिए और सर्दियों में आपको खूब सारे इसके मिल जाएंगे पौधे। थर्ड नंबर पर है पिटूनिया। ये भी बहुत सुंदर है, ये ट्रम्पेट टाइप के इसके फूल होते हैं, काफ़ी सारे कलर्स आते हैं, अभी आपको मिल जाएंगे नर्सरी में छोटी-छोटी पौधे इनकी। उसके बाद आता है ये डायंथस। ये भी खूब सारे बंच में खूब सारे फूल उगते हैं और का मार्च अप्रैल तक आपको ये फूल देते हैं। एलाइसम है, ये भी छोटे-छोटे फूल हैं, तो ये भी आप इनको लगा सकते हैं अभी हाल, तो आपको ये पूरी सर्दियाँ खूब सारे फूल मिलते रहेंगे। उसके बाद आता है, सभी जानते हैं, मैरीगोल्ड। मैरीगोल्ड भी इसी समय लगाया जाता है और आप नर्सरी से पौध लाएंगे तो आपको जल्दी जो है फूल मिल जाएंगे। बीज लगाने में थोड़ा सा लेट हो जाते हैं तो फिर आपको फ्लावरिंग नहीं मिलती, तो आप कोशिश कीजिए छोटी-छोटी पौध भी मिल जाए तो वो भी आप ला करके अपने घर में ग्रो कर सकते हैं। अच्छी खाद दीजिए तो उससे आपके खूब सारे फूल आएंगे। उसके बाद आती है सब्जियों की बारी। सब्जियां भी इस समय बहुत अच्छे से ग्रो की जाती हैं। जैसे ये मेथी है, मेथी के बीज मैंने भिगो करके अंकुरित कर ली और उसको स्प्रेड कर दिया मैंने इस तरह से।
तो अभी आपको मिल जाएगी ये खूब बढ़िया सर्दियों में मेथी और बहुत जल्दी उग जाती है बीज भिगो के लगाने से। मात्र एक महीने के अंदर अंदर ही आपको ये काटने के लिए तैयार हो जाएगी। पराठे बनाओ, सब्जी बनाओ, कुछ भी बनाओ, घर की मेथी की कुछ बात ही अलग ही होती है। बहुत खुशी होती है जब हम घर से काट करके कोई सब्जी बनाते हैं। उसके बाद है ये पालक। आप इस समय पालक भी लगा सकते हैं, बाज़ार में इसके बीज आराम से मिल जाते हैं। इनको भी भिगो के लगाइए। भिगो के लगाने से क्या होता है, पहले से ये बीज जर्मिनेट हो जाते हैं पानी में ही और जल्दी पौध निकलती है और फटाफट से हमारी फसल तैयार हो जाती है। और इन सब्जियों को आप किसी भी कंटेनर में, घर में छोटे से छोटे कंटेनर में भी आराम से लगा सकते हैं। बहुत ही आसानी से लग जाती हैं। धूप अच्छी चाहिए, हर पंद्रह दिन में इनको खाद चाहिए। एक और सब्जी आप टमाटर है वो घर में ही काट के इस तरह से स्लाइसेस गमले में किसी भी मिट्टी के ऊपर रख दीजिए और देखिए अंकुरित हो गए हैं ये और बहुत आसानी से उग जाते हैं। खूब सारे उगते हैं टमाटर, एक ही गमले के अंदर आप इसको लगा सकते हैं। ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं, ये घर में ही बालकनी गार्डन में लगाए हैं मैंने। सबके वीडियो के लिंक डिटेल में आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब ये सीज़न होता है बेस्ट जिसमें आप बहुत सारे पौधों की कटिंग्स लगा सकते हैं। कुछ के नाम बता देती हूँ, जैसे कि वॉन्डरिंग जू है, कोलियस है, अभी सीज़न आने वाला है तो आप कोलियस के खूब सारी कटिंग्स लगा सकते हैं। स्पाइडर प्लांट है, इसके जो पप्स होते हैं खूब सारे लगे रहते हैं, घर में आ जाते हैं, इनको आप खूब सारे पौधे बना सकते हैं अलग अलग लगा के। इन्हें आप पानी में भी लगा सकते हैं, चाहे तो पहले पानी में लगा दीजिए, इसकी जड़ें निकल जाए, उसके बाद आप इन्हें Coco peat में लगा दीजिए तो जल्दी ग्रो हो जाते हैं। लेयरिंग मेथड से देखिए पप्स को दूसरे गमले में लगा दीजिए, जब ये अच्छे से रूट्स निकाल ले तो इसके जो है मदर प्लांट से इसको अलग कर दीजिए। देखिए इस तरह से ये सक्सेसफुल रहता है हंड्रेड परसेंट। तो आप इस तरह से इन पौधों की लगा सकते हैं कटिंग्स, जैसे कि ये ड्रेसिना है, सॉन्ग ऑफ इंडिया है, मनी प्लांट वगैरह है, इन सब की आप कटिंग लगा सकते हैं। ये देखिए कोलियस को मैंने पानी में पहले ग्रो किया है, रूट्स निकाल ली हैं इसकी। अब आप नेक्स्ट काम आपको क्या करना है, इस महीने आपको ट्रिमिंग वगैरह करनी है। पौधे बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, उनका कोई शेप नहीं है तो आप उन्हें शेप दे सकते हैं। पौधे घने भी हो जाते हैं ट्रिमिंग करने से। सॉफ्ट प्रूनिंग करनी है आपको, हार्ड प्रूनिंग नहीं करनी है अभी। देखिए ये मधुकामिनी का प्लांट है, इस समय आप इसकी ट्रिमिंग कर सकते हैं, इसको शेप दे सकते हैं, बढ़िया सा बॉन्साई और अच्छा सा बन जाएगा। अब एक और काम आप क्या कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको प्रोपगेशन बताया कटिंग से, तो प्रोपगेशन आप इसी समय डिवाइड करके भी कर सकते हैं। जैसे ये सिंगोनियम का बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और ये वैसे तो घना घना हो रहा है, मैं इसको नहीं छेड़ना चाहती, पर आपको बता रही हूँ कि अगर बहुत ज़्यादा घना घना है, आप उसके कई सारे प्लांट बना सक बनाना चाहते हैं तो इसमें मिट्टी में से निकाल के और उसको डिवाइड कर दीजिए। सीज़न बहुत अच्छा है, हर पौधा अच्छे से ग्रो करेगा। नेक्स्ट काम आपको क्या करना है, रिपॉटिंग। अगर आपका पौधा तीन चार साल से गमले में लगा हुआ है, रूट बाउंड हो चुका है, आपने उसकी रिपॉटिंग नहीं की है, जैसे मैं ये फाइकस की बता रही हूँ आपको, तो इस समय बेस्ट सीज़न है जब आप रिपॉटिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट काम जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इन्हीं दिनों करना, वो है पौधों को खाद देना। ये मेरा फ्री का NPK FERTILIZER है जिसे मैंने घर में ही बनाया है। आप भी बनाना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इस तरह से आप liquid fertilizer आप अपने पौधों को दे सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, घर का बना हुआ है, ऑर्गेनिक है, बनाना भी बहुत आसान है। या फिर जैसे काउडंग कंपोस्ट आप जो है उससे भी ये liquid fertilizer बना सकते हैं, Vermi compost से liquid fertilizer बना सकते हैं। ये तो वैसे भी आप साल में कभी भी दे सकते हैं, पर ये सीज़न बहुत ही अच्छा सीज़न है। इस समय आपको पौधों को बहुत ही अच्छे से खाद देनी है। जैसे कि मेरा ये मार्बल क्वीन पोथोस है, तो आपको ये काम बहुत ज़रूरी करना है। जैसे कि ये सड़ी गली पत्तियां हैं कोई, वो उनको हटाना है, गुड़ाई करनी है पौधों की। सभी पौधों में आपको ये काम करना है इस समय। बहुत ही हेल्दी रहते हैं पूरे साल। पहले आपको क्या करना है कि अच्छे से गुड़ाई कर लीजिए, एक्स्ट्रा मिट्टी ऊपर से बाहर निकाल दीजिए ताकि हमें जगह चाहिए खाद डालने के लिए। अब आप इसमें अच्छे से Vermi compost दीजिए या गोबर की कोई खाद हो आपके पास, सड़ी हुई गली हुई, सब इस समय खूब सारी खाद दे दीजिए, दो मुट्ठी के आसपास। देखिए मैं Vermi compost डाल रही हूँ इसमें क्योंकि मेरे पास अभी गोबर की खाद नहीं है। मैं कल परसों में जाके और फिर लेके आऊँगी तो बाकी पौधों में वही डालूंगी मैं। तो जितने भी पौधे हैं आपको सब पर ये काम करना है, कोई सा भी पौधा हो आपका, गुड़ाई कीजिए, अच्छे से उसको खाद दीजिए, क्योंकि साल में दो बार पौधों को अच्छे से खाद देना चाहिए, September October में और उधर मार्च अप्रैल में, जब पौधों की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। अब देखिए मेरा ये मार्बल क्वीन पोथोस है ना, जो मैंने इसकी एक कटिंग से लगाई थी काफ़ी टाइम पहले, तो ये इग्नोर सा पड़ा हुआ था, तो इसकी लंबाई भी अब बहुत ज़्यादा हो गई है। तो मैं क्या कर रही हूँ, इसको लेयरिंग मेथड से यहीं पे ही नीचे दबा दूंगी ताकि यहाँ से नई रूट्स आ जाएंगी, तो मैं <laughs> इसके और भी प्लांट्स बना लूँगी यहाँ से निकाल के। तो मैंने देखिए अच्छे से इसी गमले में इसको दबा दिया, ऊपर से पत्थर वगैरह भी रख सकते हैं ताकि ये बाहर ना निकले। ये देखिए मेरी ड्वार्फ वैरायटी का सिंगोनियम है, लेकिन ग्रोथ इतनी अच्छी हो रही है इसकी कि ये बहुत बड़ा हो गया है। इसकी भी मैं गुड़ाई कर रही हूँ। देखिए मैंने इसमें जो मिट्टी बनाई है बहुत ही हल्की और बहुत अच्छी बनाई है, Perlite Coco peat वगैरह सब डाल के। तो मैं इसमें भी खाद डाल रही हूँ क्योंकि इसको भी साल भर हो गया, मुझे कोई fertilizer नहीं दिया है मैंने। वैसे तो ये बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है, पर थोड़ा सा और अच्छे से ग्रो करने लग जाएगा। तो इस समय आप ये सारे काम कर सकते हैं। बेस्ट सीज़न है September October का, और जल्दी करिए वरना लेट ना हो जाए, कहीं ऐसा नहीं हो पौधे सोना स्टार्ट कर दें। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो जल्दी से एक लाइक दे दीजिए और मेरी जानकारी दूसरों तक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलूंगी आपसे, चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Bye bye.